पिता परिवार की आत्मा होता है पिता नाकेवल परिवार का पालन वोशन करता है पर उसमें नेतिक मूलियों का बीचारोपन भी करता है वह परिवार की ताकत होता है बच्चे पिता को देखकर ही बड़े होते है और अक्सर पुत्र अपने पिता का प्रदिबिम्प बनते है इश्वर ने भी हमें स्वयम का प्रदिबिम्प बनाया क्योंकि हम उनकी संदान है एक पिता ना तो लंगर की तर अपनी संदान को एक स्थान पर रूपता है ना ही पतवार की तर उसे मनसिल तक ले चलता है पर वह तो एक मार्ग दर्शक प्रकाश होता है जो मार्ग और मनसिल दोनों बताता है पवित्र ग्रिंद में अनेक पितावों का उलेक है जैसे दावुद जिसने अपने प्रिय पुत्र सुलेमान के समक्ष इश्वर भक्ती का उदाहरन प्रस्तुत किया सुलेमान का इश्वर से विनम्र होकर विवेक और प्रज्या का वरदान मांगना सुलेमान में दावुद की छवी का स्पष्ट रेखांकन है पवित्र ग्रिंद में एक और पिता का उलेख है ववपिता जिसे इश्वर ने स्वयम चुना एक ऐसे विक्ती जिसे इश्वर ने स्वयम अपने पुत्र के पालन के लिए चुना एक प्रेमी, महनती, अध्याकारी, समर्पित, धर्मी जिसका दिल करुणा के सुनहरे तारों से बुनाबो जो कश्टों के काटों को भी मतमली स्नेह से चुए जो विश्वास की सत्य को कसोटी पर पर्खे बिना जान ले जिसके कंधे अपनों की जिम्मदारी से जुखे नहीं जो हाथ थामे तो साथ निभाने के लिए जो प्रेम करे पर बदले में कुछ नहीं मांगे यूसुफ इब्रानी भाषा के शब्ध या सब से लिया गया है जिसका अर्थ है इश्वर बठाएगा या जोड़ना पवित्र ग्रिंद में पुराने विधान में यूसुफ का उल्लेक है जो याकुब की प्रियपत्नी राहेल की प्रतम संतान थी नए विधान में यूसुफ अपने नाम के अनुरूप जोड़ते है बांधे रखते है बचाते है और आगे बठाते है विक्सित करते है अपने परिवार को बालग इस्सा को हमने अभी देखा है कि जो सब नाम का आर्थ और उनका महत्व कैसे और किस प्रकार है उनका नाम का विसलेशन करने पर हमें मालूम पढ़ता है कि जो सब ईश्वर द्वारा बचाये हुए व्यक्ति है और आपस में जोडने का कायरी करते है पुराने विधान में जिस जोसप की बात हमने कही है वो एक एश्वर व्यक्ति है जिनको अपने भाईयों के अत्याजर सहना पड़ा वावजूद इन सब के जब ईश्वर ने उससे बचाया तो वाज अपने भाईयों को अपने माथा बिताओं को एक साथ जोडने का कायरी करते है नए विधान में भी हम देखते हैं कि संद यूसप जिसे सब प्रगार की परेश्यानियों से गुजरना पड़ा लेकिन इश्वर का संरेक्षन और इश्वर की चत्र चाया में वाव सुरिख्षिद रगा इश्वर उन्हें बचाये रखा और इश्वर जिस प्रगार उस विक्ति को बचाया उसकी वज़े से वाव प्रफू इस सामसीग और माता मरियम को आपस में जोडने का पुरे परिवार को जुड़ाई रखने का कायरिय सुयम संद्यूसप ने किया है आएए अब हम दर्मग्रेंद में संद्यूसप के बारे में जो कुछ भी बताया गया है उसके बारे में कुछ पल मनन करें दोस्तो संबाजर लेखक मत्ती और लूकस ने यूसप के विशे में सबसे अधिक वर्नन किया है फिर भी उनके बारे में बहुत कम जानकारी मिलती है कभी ये वर्नन पिता के रूप में यूसप का आकलन करने और इश्वरिय प्रग्या द्वारा उन्हें सोंपे मिशन को जानने के लिए परियापत है हम जानते हैं कि यूसप एक नम्मर बढ़ाई थे उनकी मंकनी मारियम से हुए थे वह धर में था विदान और चार सपनों द्वारा प्रकट इश्वर की इच्चा का पालन करने के लिए सदेवित तत्पर था नाजरत से बेदलहें की लंपी और तक्खा देने वाली यात्रा करने के बाद वे चर्णी में मसीहा के जन्म के साक्षी बने च्योंगी उनके लिए और कहीं जगए नहीं थी वे चरवाहों और जोदिशियों के स्तुदिगान के साक्षी बने जो क्रमश्या इस्राइल के लोगों और गेर एखूतियों का ब्रतिनित द्द्द करते थी यूसप में इसा का पालक पिता बनने की हिम्मत थी जिनको उन्होंने स्वर्गदू द्वारा प्रकट नाम दिया आप उसका नाम इसा रिखेंगी जिनकी पे अपने लोगों को उनके पापों से मुक्त करेगा जैसे कि हम जानते हैं कि प्राजीन काल में लोगों के लिए किसी व्यक्ति या वस्तु का नाम करन करना जैसे कि आदम ने उत्पति ग्रंत के उल्लेखों में किया संबंद स्तापित करने के लिए था प्रफु इसा के जन्म के 40 दिन पस्चाद यूसफ और मरियम ने उनके पूत्र को मंतिर में प्रफु को समर्पित किया और आश्चिरी सेम इसा और उनकी माता से संबंदित सिम्योन की भविश्यवानी सुनी इसा को हेरोज से बचाने के लिए वे मिस्र में परदेशी की दरह रहें अपने देश में लाउटने पर उन्होंने अपने पाईद्रग नगर बैदलहें येरसलें और मंतिर से दूर गिलीले के एक चोटे और अंचान नगर नाजरत में गुप्त जिवन प्यतीत किया नाजरत के पारे में एक कहा जाता है कि वहाँ नभी उत्पन नहीं होता और वास्तों में यह गी कि नाजरत से भी कोई अच्छी चीज आ सकती है येरसले में थिर्थाड़न के दोरान मरियम और यूसप से अंचाने में बारक वर्षिय ईसा येरसले में रह गे उन्होंने पैचेनी से उन्हें टूंड़ा और बंद्र में शास्त्रियों के साथ पार्तालाव करते पाया हिर्ष्वर के मात्ता मरियम के बाद उनके पती यूसप के अलावा ऐसा कोई संद नही जिनका इतनी अधिक बार संद पापा के सिच्छन में उल्लेख हो धन्य पियोस नववे ने कुने कैतलिक कलीस्य का संदक्षत कोशित किया पूच पियोस बारहवे ने कुने मजदूरों का संदक्षत प्रस्तावित दिया पूर संद जौन पॉल दिदियन मुक्ति दादा का संदक्षत संद यूसप से सारवत्रिक रोब से प्रसन म्रत्यु के संदक्षत के रोब में मतिस्तता की जाती है संद यूसप हमें स्पारण कराते हैं कि विजो अज्याद है और पर्चाई में है बेवे मुक्तिकारी के इतिकास में अतुलनी ये भूमिगा निपा सकते हैं पवित्र ग्रिंद के उल्लेखों के साथ अगर हम उस समय की यहूदी परंपरावों को देखे तो हम माता मर्यम और संद यूसप की कहानी को सुंतरता से सुन सकते हैं संद मत्ती हमें बताते हैं कि यूसफ यूता के वन्ष के थे दावुद के वन्षत जिसके वन्ष के लिए इश्वर ने वजन दिया था कि वे सदा सरवदा इस्रायल पर शासन करेंगे यूसफ एक तरह से सिनहासन के वेधानिक अदिकारी थे स्वरग दूत का बताया नाम बालक को देने के बाद इस साब ही उनके वेधानिक उतरादिकारी थे क्योंकि नामकरन का अर्थ बालक को वेधानिक रूप से अपनाना था पर क्या यूसफ के मन में माता मर्यम को अपनाने की दुविधा नही रही होगी यह प्रश्ण हम में से कई लोगों के मन में हलचल मचा सकता है इस प्रश्ण का उत्तर ना केवल हमें संद यूसफ के विश्वास और धार्मिक्ता का स्मरण देता है बल्कि एक और बात बताता है कि इश्वर ने यूसुफ के रूप में एक आदर्श पिता की चवी को पूर्णता प्रदान की एक ऐसा व्यक्ति जिसका बोला गया एक भी शब्द पवित्र ग्रिंद में उल्लेखित नहीं है पर एक ऐसा व्यक्ति जिसका हर कायरी ही प्रेम, समर्पन और त्याग की भाषा है अक्सर संद यूसुफ को आइकंस अर्थाग पारंविरिक चित्रों में बढ़ाई के रूप में प्रदर्शित किया जाता है बढ़ाई जो लकड़ी का काम करते है फर्निचर आदी बनाते है तर्म ग्रंद में संद यूसुफ को एक मेहनती, परिस्रमी और परिवार के प्रती निष्टा के साथ कारी करने वाला एक व्यक्ति के रूप में दर्शाय गया है हमने देखा है कि किस प्रकार स्वय मेहनत करते हुए संद यूसुफ ने उस परिवार को पारेन पोशन करता रहा साथी साथ जब कभी भी कत्रों से होते हुए गुजरना पड़ा तब हमेशा ईश्वर की इच्चा को सबसे अहम भूमिगा दी थी उन्होंने सपना देखा लेकिन सपनों में भी उन्होंने इही देखा कि ईश्वर की इच्चा क्या है किस प्रकार मैं ईश्वर की इच्चा को अपने जीवन में अपने परिवार में जारी रख सकता है स्वयम उन्होंने एश्वर की इच्चा को पूरी करने के लिए अपना सुकुस्विदाये अपने सब प्रकार का जितने भी कुशिया उनकी जिवन में मिल सकता था सब कुछ उन्होंने खो दिया और इस प्रकार एक आदर्श पिता के रूप में और एक आदर्श पती के रूप में, पती और पत्नी आपस का जो संबंध है उसको बिनाए रखा, एक सच्चे पिता के रूप में प्रफु ईसामसी को हमेशा प्रेम में बरकरार रखा, उसी प्रफु ईसामसी इसलिए हम सभी के लिए आज दुनिया के मुक्ति तादा के रू हो गया है, क्योंगे संद यूसप एश्वर की इच्चा को अपने सपने में भी इश्वर की इच्चा को निभाने के लिए हमेशा तत्पर रहे हैं संद यूसप का एक पक्ष जिस पर संद पापा लियाओ तेरहखवयं के प्रतम सामाजिक परिपत्र रेर्यूम नवार्यूम के समेश से जोर दिया जा रहा है वा उनका कायरी के संबन्ति थे। संद यूसप एक बड़ाई थे जो अपने परिवार के परन पोर्षन के लिए इमानदारी से जीविको बार्जन करते थे। उनसे ईशा ने सीखा कि स्वयम की महनत के फल सुरूब कमाई हुई रोटी काने का मूल गवरब और आननद क्या होता है। हमारे अपने दिनों में जब रोजगार एक बार पुना ज्वलंत समाजिक मुद्धा बन गया है। वो बेरोजगारी जब उन डेशों में भी जो वर्षों से एक निश्चिस तरकी समर्ति का आनन्त भोग रहें थे। रकार्ड स्तर पर हैं। तब कर्म की गरिबा और महत्यों को एक नवेकर्द सम्मान की अविशक्ता हैं। जिसके संद यूसप उदाहर नात्मत संटक्ष है। कारे मुक्ति कारे में रतिभागिता का माध्यम है। स्वर्गर्याज के शेक्र आगमन का हमारे गुण और छमताएं विकसित करने का और उन्हें समाज की और भाद्रत के आईक्य की सेवा में समर्पित करने का अवस्सर है। ये कैवल स्वयम के नहीं पहलकि समाज की प्राद्मिक इक्काई के जो की परिवार है परन भोशन का एक अवस्सर बन जाता है। एक परिवार जिसके पास काम नहीं वो परेशानियों, तनावों, हिंसा और अलगाव की विशेश चपेट में हैं। हमें एव सुनिच्चित करना है कि प्रत्य व्यक्ति एक सम्मान चनक जीवी को पार्चन कर रहा है। कि संबंत में काईरी किये बिना हम मानव के गवर्व के प्रिशे में बात कईसे कर सकते हैं। काम का जी विक्ति चाहे उनका काईरी कुछ भी हो, स्वयम इश्वर का सख्योग कर रहे हैं। और इस तरह कुछ ख़त तक वे हमारे आसपास के संसार के स्रजन करता बन जाते हैं। हमारे समय की विपत्ती जो के आर्थिक, सामाजिक, सांस्क्रतिक और आत्यात्मिक है। हम सब के लिए कारी के मूल्य, महत्वन और अवश्यक्ता को पोना होजने की आक्या के रूप में कारी कर सकती है। ताकि एक नया समाज लाया जाए जिसमें से कोई भी न चूटे। संद यूसप का कारी हमें स्परण कराते हैं, जि मनिश्री के रूप में अवतरन में ईश्वर ने कभी कारी का अपमान नहीं किया। रोजगार को जिनने जो हमारे अनेग भाई बगनों को प्रभावित करता है। और जो कोविट 19 महामारी के कारण बढ़ गया है, हमारी प्रात्मिक दाओं के पुनर अवनोखन के लिए आग्या की तरह कारी कर सकता है। एक विनम्र बठाई, यूसफ बहुत कम उम्र के रहे होंगे, जब उनकी मांगनी मर्यम से हुई होगी। उस समय की यहूदी परंब्रावों के अनुसार, एक सत्रा से बीस वर्ष के लटके की सगाई, ग्यारा से तेरा वर्ष की लटकी के साथ कर दी जाती थी। विवाह तीन चरणों में संबन्न होता था। पहला सगाई, दूसरा विवाह की तयारियों का समय, और तीसरा विवाह होत्सव। यहूदी परंब्रावों में सगाई को बहुत महत्व दिया जाता था। एक तरह से यह विवाह ही था, पर केवल लटका-लटकी आधिकारिक तोर से साथ नहीं रहते थे। सगाई के बाद विवाह की तयारियों का समय रहता था। जिसमें दोनों पक्ष विवाह होत्सव के लिए प्रबंध करते थे। विवाह होत्सव के बाद लटका-लटकी को अपने घर ले आता था। और वे अपना पारिवारिक जीवन आरंब करते थे। संद मत्ती के अनुसार सुसमाचार अध्याय एक वाक्य 18 में लिखा है उनकी मादा मर्यम की मंगनी यूसुफ से हुई थी अधा हम कह सकते हैं कि यूसुफ एक कम उम्र के नौजवान होंगे पवित्र ग्रंद के अनुसार वधर्मी था अधा हम कह सकते हैं कि यूसफ को संहिता का घ्यान था सुसमाचार के अनुसार ऐसा हुआ कि उनके एकसाद रहने के पहले ही मर्यम पवित्रात्मा से गर्फवती हो गई मुसा के संहिता के अनुसार अगर कोई जिसकी सगाई हो गई हो विवा के पूर्व गर्फवती हो तो पदी उसे सारवजनिक दोर पर कचहरी में अभियोग लगा कर तलाक ले सकता था एसे हालात में लड़की को पत्तरों से मार दिया जाता था संहिता के अनुसार चुपचाप त्याग पत्तर भी दिया जा सकता था एसे हालात में मादा और गर्फस्त शिशू दोनों को नुकसा नहीं होता और कानून तलाक भी हो जाता यूसुफ चुपचाप त्याग पत्तर देने का विजार कर रहे थे पर स्वर्गदूत के कहने पर वे उड़ते हैं और मर्यम को अपने घर ले आते हैं वे जानते थे कि ऐसा करने पर लोग यह कहेंगे कि उन्होंने कानून तोड़ा है संदान उनी की है या वे दूसरे की संदान को अपनाने को तयार है दोनों ही हालात में उनकी बदनामी निस्चित थी पर उनोंने इश्वर की आख्या को सर्वोपिरी रखा और स्वयम की बुद्धी पर आश्रित नहीं रहे देयालू यूसफ ने स्वयम को धर में प्रमानित किया संद यूसफ प्रभु इसामसी का अपना नाम रिख दिया साथी साथ उन्होंने उससे प्रेम की किया है प्रेम इश्वर से उत्पन होता है और इस्वर स्वयम प्रेम है प्रफु इसामसी को संद यूसफ ने प्रेम का पार्ट सिखाया एक पिता वही होता है जो प्रेम करे और उनका पालन पोर्षन के लिए अमेशा साथ दे सिरफ जनम देने वाला ही माता पिता नहीं होते है प्रफु इसामसी का एक सचे शिट्ष के रोप में भी संद यूसफ उपर कर सामने आते हैं जो प्रेम संद यूसफ ने प्रफु इसामसी को दिया था उसी प्रेम के अनरूप प्रफु इसामसी अपने जीवन को भी आगे बढ़ाया इसलिए वास्तो में संद यूसफ एक सही सिट्षक भी है संद यूसफ प्रफु इसामसी के लिए एक सचे सिट्षक के रोप में भी कारी किया है प्रेम, सैन्शीलता, धार्मिक्ता, आदी गुणों को प्रफु इसामसी के जीवन में संद यूसफ के जीवन को देखते हुए मिला प्रफु इसामसी और माता मर्यम के लिए संद यूसफ अमेशा एक चत्र चाया के रोप में और साती सात संद यूसफ ने एक परचाय के रोप में उनको संद यूसफ देता रहा हम देखते हैं कि संद यूसफ जिस प्रकार दुनिया के लिए एक आदर्श पिता के रोप में मुझूद है वैसे है आज दुनिया इस प्रकार के आदर्श धार्मिक परिस्रमी मेहनती पिताओं के लिए लालाईद हो रहे हैं और आज जब हम संद यूसफ को याद करते हैं विशेश डुबसे प्रफू ईसामसी के पालक पिता के रोप में तो ये समझना कि सिर्फ पालक पिता ही नहीं बेलकि वास्तों में एक आदर्श पिता जिनोंने सभी मायने में उनका शिट्चक उनके पिता और हर प्रकार उनके लिए एक आदर्श उदाहरन के रोप में हमारे सामने हुचूद है कैसी ये उल्जन तडपे मेरा आए मन कैसी ये उल्जन तडपे मेरा आए मन मन का तुदीप जला दे उल्जन मेरी सुल जा दे कैसी ये उल्जन तडपे मेरा आए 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 मेरा आए